Hello guys, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आपके Smart TV के अंदर नेटफ्लिक्स वर्क नहीं कर रहा है, जब भी आप यहाँ पर ओपन करने के लिए जाते हो नेटफ्लिक्स को, तो आपको आपका जो नेटफ्लिक्स है वो लॉन्च नहीं होता और ऑटोमेटिकली क्लोज भी हो जाता है। इस प्रॉब्लम को आपको कैसे ठीक करना है, कैसे फिक्स करना है, हम लोग स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये नेटफ्लिक्स वर्क नहीं कर रहा है। हो सकता है आपके यहाँ पर कुछ और प्रॉब्लम हो, बट अगर आप ये स्टेप्स करोगे तो आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर की साइड आप देख पा रहे हो, यहाँ पर एक सेटिंग्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, जो आपका रिमोट है यहाँ पर वो सेटिंग्स पर आपको जाना है, ठीक है। यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर जाना है आपका, चाहे आपका टी टीवी कोई भी कंपनी का हो तो आपको सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक ऐप्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा। हो सकता है आपके टीवी के अंदर मैनेज ऐप करके ऑप्शन मिले या फिर ऐप्स करके आपको यहाँ पर आ, या फिर एप्लीकेशन के नाम से आपको यहाँ पर मिले। तो आपको क्या करना है, जस्ट उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर अगर इस लिस्ट के अंदर आपका नेटफ्लिक्स का जो एप्लीकेशन है यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो आपको सी ऑल ऐप्स कर देना है। तो क्या होगा, जितने भी आपके Smart TV के अंदर एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है यहाँ पर उनका लिस्ट दिखा देगा। आपको यहाँ पर फाइंड करना है आपका नेटफ्लिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो कि हम लोगों को नेटफ्लिक्स मिल गया है। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, इसको ओपन कर लेना है। और फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा clear cache का, तो आपको क्या करना है, clear cache को क्लीन कर देना है। यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको ओके कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर clear data का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। आपको क्या करना है, ये सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने से पहले फ्रेंड्स आपको मैं बता देना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आपने नेटफ्लिक्स पर पहले लॉगिन करके रखा है, जो आईडी से आपने लॉगिन करके रखा है वो एक बार साइन आउट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर उसको वापस से जब ये ठीक हो जाएगा आपका, वापस से एक बार साइन इन कर लेना है, लॉगिन कर लेना है जो भी आपका आईडी है। अभी मैं इसको ओके कर दूंगा, ओके कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अगर चेक करना है कि जो आपका नेटफ्लिक्स वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है, सेम एज it is आपको जाना है ऊपर की तरफ और यहाँ पर आपको एक फोर्स स्टॉप का एक ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर उसको भी ओके कर देना है और इसको ओके कर दीजिए, ठीक है।
इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो कि जैसे कि अनइंस्टॉल अपडेट्स क्या होता है, अगर आपने आपका नेटफ्लिक्स ऑटोमेटिकली अपडेट हो गया है या फिर आपने किया है तो कई बार क्या होता है कि कुछ अपडेट्स ऐसे होते हैं जो प्रॉपर वर्क नहीं करते आपके टीवी के साथ, ठीक है। हो सकता है उसमें अपडेट्स में कुछ प्रॉब्लम हो, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक बार अनइंस्टॉल कर देना है अपडेट्स को। यहाँ पर ओके कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर आपका जो अपडेट्स थे यहाँ से रिमूव हो चुके हैं। आपको क्या करना है, बैक आ जाना है, बैक कर लेना है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपका जो ये नेटफ्लिक्स है आपको लॉन्च करके देखना है। अगर आपका यहाँ भी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक प्ले स्टोर का ऑप्शन मिल रहा होगा। हो सकता है आपके टीवी के अंदर कहीं और मिले ये आपको, बस आपको जस्ट फाइंड करना है, प्ले स्टोर पे जाना है, गूगल प्ले स्टोर पर जाना है आपको। यहाँ पर उस पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ऊपर की तरफ ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सर्च पर जाना है और यहाँ पर आपको जो ये सर्च टेक्स्ट बॉक्स है यहाँ पर आपको टाइप करना है नेटफ्लिक्स। यहाँ पर नेट, जैसे कि यहाँ पर मेरा आ गया ऑलरेडी, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर नेटफ्लिक्स टाइप कर देना है, तो आपको यहाँ पर ये मिल जाएगा। इसका जो ये ऑप्शन है यहाँ पर मिल जाएगा। आपको यहाँ पर आ जाना है, सिलेक्ट कर लेना है इसको। जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ पर नेटफ्लिक्स का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ओपन एंड अपडेट का, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्लिक करके अपडेट कर लीजिए इसको। अपडेट करने से पहले आपका जो नेटफ्लिक्स, जो आपका टीवी है वो इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका नेटफ्लिक्स का जो एप्लीकेशन था आपके टीवी के अंदर वो यहाँ पर अपडेट हो चुका है, ठीक है। तो अभी अभी हम लोग क्या करेंगे, बैक आएंगे, बैक आना है आपको और आपको जो आपका एप्लीकेशन है यहाँ पर हम लोग एक बार लॉन्च करके देखेंगे इसको। यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो हम लोगों को एरर आ रहा था, हमारा लॉगिन नहीं हो रहा था। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेटफ्लिक्स वर्क करने लग गया है। सो I hope आप समझ गए होंगे कि अगर आपके Smart TV के अंदर नेटफ्लिक्स वर्क नहीं कर रहा है उसको आपको कैसे ठीक करना है, कैसे वो प्रॉब्लम आपको फिक्स करना है, ये आपको यहाँ पर सब मिल गया होगा। सो I hope आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया होगा। अगर आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.